सुप्रिम कोट ने सीब्याई जज लोया की साल 2014 में हुई मोत की जाज की मांग को खारिज कर दिया है कोट ने अपने फैसले में याचिया करता की मनशा को लेकर के भी सक्त टिपनी की है दिसंबर 2014 में महराश के सीब्याई जज बीएच लोया की नागपूर में दिल का दोरा पढ़ने से मौत हो गई थी जज लोया अपने एक सहयोगी की बेटी की शादी में शरीक होने के लिए हुआ गए थे Frame Court में दायर याचिका में मांग की गई थी कि जज लोया की मोत के हालातों की सच जानने के लिए इस मामले में सुतंतर जाच का आदिश दिया जाए लेकिन Supreme Court ने याचिका को खारिच कर दिया कोट ने कहा कि राजनतिक लड़ाई चुनाओं में वोटरों के सामने लड़े इसके लिए कोट का इस्तेमाल ठीक नहीं जिस तरह बंबे हाई कोट की जजो की नियत पर सवाल उठाए गए वो अपने आप में अदालत की आउमानना का मामला बनता है लेकिर हम फिलाल ऐसी कारवाई नहीं कर रहे हैं वीड़े जिख दिश्चंद के साथ अरविंद सिंग न्यूजनेशन दिल्ली जस्टिस लोया मामले में आए सुप्रीम कोट के फैसले के बाद भारती जनता पार्टी कॉंग्रेस पर हमलावर हो गई है बीजेपी ने इस मसले पर राहुल गांधी से देश से माफी मांगने की अपील की है भारती जनता पार्टी ने ये आरोप लगाया है कि ये जनहित याचिका नहीं थी बलकि जान बूज कर उनकी पार्टी के रास्टी अध्यक्ष आमित शाह को बदनाम करने के लिए ये याचिका सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई थी विडियो जनिस्त जैराम के साथ रवेकांतरा है न्यूज नेशन दिल्ली मक्का मस्जिद बलास्ट केस में फैसला देने वाले जज रविंदर रड़ी के इस्तीफे को आंदरप्रदेश तिलंगाना हाई कोट ने नामंजूर कर दिया है हैदरबाद की मक्का मस्जिद विस्पोर्ट मामले में फैसला सुनाने वाले विशेश नईए कोट के जज रविंदर रड़ी के इस्तीफे पर विचार करने के बाद आंदरप्रदेश और तिलंगाना हाई कोट ने उनके इस्तीफे को नामंजूर कर दिया है रविंदर रड़ी ने निजी कारण बताते हुए सोवार को फैसला सुनाने के तुरंट बाद ही इस्तीफा दे दिया था वही जज रविंदर रड़ी ने कहा है कि उनके इस्तीफे को इस फैसले से जोड़ कर देखना नहीं चाहिए वीडियो जनलिस्स मोनीश के साथ आसर मुझताक, न्यूज नेशन प्रविंद तोगडिया ने साधू संतों के मनाने पर आज तीसरे दिन अपना अंशन तोड़ दिया है अब प्रविंद तोगडिया राम मंदिर के मुद्दे के साथ पूरे देश का दौरा करेंगे अनिश्चित कालिन उपवास शुरू किया लेकिन आज उन्होंने साधू संतों की बात मान कर अपना अंशन तोड़ दिया अंशन के तुरंद बाद आज भी तोगडिया ने मौझूदा सरकार पर हमला किया प्रविन तोगडिया ने कहा कि सरकार अपना वादा पूरा करे वरना दोहजार उन्नीस में सौ करोड हिंदू ने माफ नहीं करेंगे एहमदवाद से हित्तल खत्री के साथ पूराव पटेल न्यूजनेशन ठानकूट एरबेस के पास आर्मी यूनिफॉर्म में तीन संदिक्दों को देखे जाने के बाद खुफिय अजनसिया अलर्ट पर है संदिक्दों को पकड़ने के लिए सर्च अभियान जारी है ठानकूट एरबेस एक वार फिर हाई अलर्ट पर है एरपोर्ट के आसपास कल रात को स्थानिय लोगों ने तीन संदिक्त लोगों को आर्मी की युनिफोर्म में देखा जिसके बाद स्थानिय लोगों द्वारा पुलिस को सूचना देने के बाद खुफिय अजेंसियों के साथ साथ पुलिस भी हाई अलर्ट पर है संदिक्तों को पकड़ने के लिए खुफिया अजेंसियों सहित पुलिस ने सर्च अभियान जाली रखा है ठानकोर एरबेस पहले भी आंत की घटना का शिकार हो चुका है और आप आर्मी यूनिफोर्में तीन सदिक्तों का देखे जाना किसी अप्रिया घटना की और इशारा कर रहा है जिसके चलते पुलिस और अजेंसिया हाई अलर्ट पर है वीडियो जनलिस्क शर्ण के साथ विशाल ठाकूर नियूज नेशन चंडिगर पाकिस्तान पर निशाना सादने के लिए पीए मोदी ने सर्जिकल स्ट्राइक का जिकर किया पीए मोदी ने कहा कि भारत आतंकोद को निर्याद करने वालों को बरदास्ट नहीं करेगा उनको उनी की भाशा में जवाब देगा भारत की बात सब के साथ सेंटरल हॉल वेस्ट मिंस्टर में प्रधान मंत्री मोदी सवालों के जवाब दे रहे थे उसी दोरान ये सवाल उबर कर सामने आया दर्शक में बैठे एक सक्स ने सर्जिकल हमलों पर सवाल किया तो मोदी ने जवाब में कहा कि जिने आतंग का निर्यात पसंद है मैं उनसे कहना चाहता हूं कि भारत बदल गया है और उनके पुराने तौर तरीकों को ब्रदास नहीं किया जाएगा सर्जिकल स्ट्राइक ये भारत के वीरों का तो पराक्रम ठाई था लेकिन तर्जव एक्सपर्ट करने वालों को पता होना चाहिए कि आप हिंदुस्तान बदल चुका है पीम के सर्जिकल स्ट्राइक के उधारन से साप है कि आतंकवाद को लेकर भारत अब अक्राम अकरुख अख्तियार कर चुका है और ऐसे में पाकिस्तान की हर हिमाकत का मुहतो और जवाब भारत देने के लिए तयार बैठा है बिरुजनले सतुलराज के साथ मौदुरिंद्र कुमार नियूस निर्चन दिल ले बीजेपी अध्यक्षामिच्छा ने बंगलूरू में चुनावी रणनिती तयार करने के लिए पदाधी कारियों के साथ की बैठाक दोपर में उन्होंने शक्तिकेंद के प्रमुकों के समयलन में हिस्सा लिया और वहाँ पे बीजेपी की आगामी यूजनाओं के बारे में शक्तिकेंद प्रमुकों से बात की बैगलूर में साम को साड़े साथ बजे बीजेपी अज्दाक्षामीच शाह उज्जोग पत्यों के साथ बैठक करने वाले हैं बीजेपी की अपनी योजनाओं के बारे में वो उज्जोग पत्यों से बात करने वाले हैं विडियो जनली स्वपलिक चवान के साथ सुबाश शिर के न्यूज नेशन बेल गाउं गटना के बाद से मितक का ड्राइवर लापता है फिलहाल पुलिस के शक्य सुई मितक के ड्राइवर के आसपा से घूम रही है नौड़ा से विडियो जनलिस्ट सुदिर कुमार शर्मा के साथ मनीश और अस्या न्यूज नेशन पिछले तीन दिनों से कैश क्रंच की समस्या अब और विक्राल होती जा रही है खास तोर पे ग्रामीड इलाकों में अभी तक कैश नहीं पहुचा है वित्तमंत्राले का कहना है कि दो से तीन दिन में ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी एटियम में कैश की समस्या अभी बनी हुई है कई ग्रामीड इलाकों और छोटे शहरों वेस्ट बाजारों में कैश नहीं मिल पा रहा है हाला कि कुछ इलाकों में कैश मिलना शुरू हुआ है लेकिन लोगों को खासा परेशान होना पड़ रहा है आज मैं समझता हूँ कि देश के असी प्रसत से उपर के एटियम में पैसे है जहां भी कोई जाएगा हुऊ है देश में करीब एक लाग दस अजार एटियम है जिनके री कलिबरेशन का भी काम चल लाहा है आर्बियाई का कहना है कि डिस्टिविशन और री कलिबरेशन के ल प्रसान नीजिशन दिले